जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आमिर खान और करीना कपूर खान ये दोनों ही अपनी आने वाली Movie Laal Singh Chaddha के प्रमोशन में जोरों शोरों से लग चुके हैं। लेकिन इनके प्रमोशन को देखते हुए ऐसा लगता है कि अब तो शायद ओरिजिनल Movie के जो टॉप एक्टर थे टॉम हैंक्स, अगर वो खुद आकर प्रमोशन करेंगे तो वो खुद भी इसके प्रमोशन करने से बचेंगे, क्योंकि Movie इतनी ज़्यादा परेशानियों में घिरती जा रही है। जो बॉयकॉट ट्रेंड चल रहा है Laal Singh Chaddha को लेकर, उसको लेकर आमिर खान ने अपनी देशभक्ति के ऊपर प्रतिक्रिया दी कि भैया मेरे को भी इस देश से प्रेम है। हालांकि जो पब्लिक है वो कई सारी चीज़ों को टारगेट कर रही है, जैसे कि आमिर खान का तुर्की जाना, उनका वो बयान जिसमें कि उन्होंने कहा था कि उनकी बीवी को भारत में डर लगता है, तो कई सारी चीज़ें हैं जिसको भी पब्लिक टारगेट कर रही है। और साथ ही साथ पीके तो सबसे ज़्यादा इस समय सिरदर्द बनी हुई है आमिर के लिए। उस समय भले ही पीके ने काफ़ी पैसा छाप लिया हो, लेकिन आज की डेट में पीके इनके लिए सरदर्द बन चुकी है। ऐसे में करीना कपूर खान के भी कुछ बयान सामने आए, जिसमें कि उन्होंने बरखा दत्त के साथ एक इंटरव्यू में कहा था कि भाई जिसको Movie देखनी हो वो देखे और जिसको ना देखनी हो ना देखे, हम किसी से ज़बरदस्ती नहीं कर रहे हैं। तो पब्लिक ने अब सीधे तौर पर यही कह दिया है कि हाँ ठीक है भाई, ये लोग इतने प्रेम भाव से कह रहे हैं कि हम ज़बरदस्ती नहीं कर रहे हैं, तो हम इनकी Movie नहीं देखेंगे और उस पैसे को किसी नेक काम में यूज़ करेंगे। ऐसी कुछ प्रतिक्रियाएं हैं सामने आ रही हैं। लेकिन ऐसे में करीना कपूर खान का एक और इनसेंसिटिव बयान सामने आया है जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि भाई मुझे इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं इस तरह के ट्रेंड्स को सीरियसली नहीं लेती हूँ। मतलब पब्लिक क्या चाह रही है, पब्लिक क्या बोल रही है, उससे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब ज़रा जान लेते हैं विस्तार में क्या कुछ हो रहा है इस समय Laal Singh Chaddha को लेकर। आमिर खान और करीना कपूर खान अपनी आगामी फिल्म Laal Singh Chaddha के प्रमोशन में जोर शोर से जुटे हुए हैं, जबकि सोशल मीडिया में लोग इस Movie के बहिष्कार का अभियान चला रहे हैं। वो दो साल बाद बड़े पर्दे पर वापसी कर रही हैं करीना कपूर, और करीब एक दशक के बाद आमिर खान के साथ उनकी कोई Movie आ रही है। दोनों की पिछली फिल्म तलाश नवंबर 2012 में रिलीज हुई थी। बीच में वो गर्भावस्था पर अपनी किताब और हिंदी दर्शकों पर अपने बेरुखी भरे बयानों को लेकर सुर्खियों में बनी रही थी। लेकिन अब बॉलीवुड के बॉयकॉट को लेकर अपनी प्रतिक्रिया उन्होंने दी है। जब करीना कपूर से पूछा गया कि क्या बॉलीवुड में एजिज्म है और एक उम्र के बाद अभिनेत्रियों को फिल्म नहीं मिलती, तो उन्होंने कहा कि ये सिर्फ सोशल मीडिया की बात है, वास्तविकता लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर आप प्रतिभावान हैं तो आपको काम मिलता रहेगा। करीना कपूर खान ने कहा कि आज लोग अलग-अलग उम्र के हिसाब से अपने किरदार अदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो गर्भावस्था के दौरान भी काम करती रहीं और जिन्हें इससे समस्या है वो काम ना लें। उन्होंने बताया कि करीब साढ़े पाँच महीने गर्भवती होने के बावजूद उन्होंने आमिर खान के साथ सीन्स को फिल्माया था। उन्होंने आलिया भट्ट का भी उदाहरण दिया, जो प्रेगनेंसी के बावजूद फिल्मों की शूटिंग कर रही हैं। उन्होंने बॉयकॉट की अपील को कैंसिल कल्चर बताते हुए कहा कि आज लोगों की विभिन्न प्लेटफॉर्म्स तक पहुंच है, इसलिए वो हर चीज़ पर राय दे रहे हैं। इससे पहले करीना कपूर ने कहा था कि लोग फिल्म ना देखें, उनसे किसी ने ज़बरदस्ती तो करी नहीं है। वहीं इंडिया टुडे से करीना कपूर ने कहा कि हर कोई आजकल अपने विचार रखना चाहता है, आजकल अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं और हर कोई के पास कोई ना कोई राय ज़रूर है, इसलिए अगर आज आपको कोई राय रखना है तो कुछ चीज़ों को नज़रअंदाज करना आपको सीखना पड़ेगा, नहीं तो आपका जीवन जीना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए मैं इन चीज़ों को सीरियसली नहीं लेती, मुझे जो पसंद आता है मैं पोस्ट करती हूँ। मुझे पता है कि फिल्म रिलीज़ होगी तो इसके बारे में सबकी कुछ ना कुछ राय होगी, बस यही मुद्दे की बात है। लेकिन करीना कपूर खान ने कहा कि अगर फिल्म अच्छी होगी तो इसे अच्छे लोग देखेंगे और ये सभी उम्मीदों के पार चली जाएगी। उन्होंने कहा कि फिल्म अच्छी हो तो इन चीज़ों का उस पर असर नहीं पड़ता। वहीं दूसरी तरफ आमिर खान लोगों से अपील कर रहे हैं कि वो Laal Singh Chaddha का बॉयकॉट ना करें, इसे थिएटर में जाकर देखें।
आमिर ने एक इंटरव्यू में कहा कि कुछ लोगों को लगता है कि उनको देश से प्यार नहीं है, लेकिन वो गलत है। एक अन्य इंटरव्यू में करीना कपूर खान ने कहा कि विवादों पर सफाई देना ज़रूरी नहीं समझती है। मतलब यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं जो कि इस समय Laal Singh Chaddha को घेर कर उसके आसपास चल रही हैं। जैसे कि एक और बात निकल कर सामने आई है कि मोना सिंह के किरदार की यहाँ पर तारीफ करते हुए आमिर खान ने कहा कि भाई हमारे उम्र में इतना अंतर होने के बाद भी मोना ने मेरी माँ का किरदार बहुत ही खूबसूरती से निभाया। दरअसल जहाँ आमिर खान पचास के हैं, वहीं मोना सिंह चालीस साल की हैं और मोना सिंह ने यहाँ पर उनकी माँ का किरदार निभाया है। इसलिए आमिर ने कहा है कि उनकी उम्र को लेकर तो कोई सवाल करना ही नहीं चाहिए। मतलब उन्होंने कहा कि भाई जो जैसा एक्टर है वैसा एक्टर है। हाल ही में एक ऑनलाइन इंटरव्यू के दौरान भी सवाल पूछने पर आमिर ने उल्टा सवाल किया कि अगर कोई क्रिएटिव एक्टर है तो इसके पीछे का क्या लॉजिक है, वो अपनी उम्र के बड़े उम्र का किरदार निभा रहा है। किसी एक्टर के लिए उम्र सीमित होती है क्या? ये तो एक्टर का कमाल होता है कि वो किसी भी उम्र का हो और किसी भी उम्र का दिख सके। इसके आगे आमिर खान ने रिपोर्टर से कहा कि क्या बात कर रहे हो, ये तो मोना सिंह का कमाल है, जब आप इन्हें देखेंगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि ये जवान है। जाहिर सी बात है, कुछ समय पहले नीना गुप्ता ने इसी कल्चर के ऊपर काफ़ी आपत्ति उठाई थी। उन्होंने कहा था कि भाई जब इसी उम्र दराज औरतों के किरदारों की बात आती है तब ऐसे लोग मौजूद हैं आपकी इंडस्ट्री में, तो आखिर आप उन्हीं लोगों को मौका क्यों नहीं देते। हाल ही में एक और बातचीत दौरान आमिर खान से पूछा गया कि ओटीटी कंटेंट की मौजूदगी में दर्शकों का माइंडसेट काफ़ी हद तक बदल चुका है, अब जब उनकी फिल्म रिलीज होने जा रही है तो क्या उन्हें इस बात को लेकर कोई चिंता सता रही है? इस पर आमिर खान ने कहा, बिल्कुल, मेरा मतलब है कि मैं इस बदलाव को लेकर हमेशा से चिंतित रहता हूँ, क्योंकि हमेशा से ही मेरी फिल्में करीब चार साल के अंतर में आती हैं। इन चार सालों में काफ़ी कुछ बदल जाता है। मेरी जब अगली फिल्म रिलीज़ होगी तब पता नहीं क्या होगा। चार साल में ट्रेंड हमेशा बदलता ही है और मेरी फिल्म के साथ तो ये हमेशा होता है, मुझे इससे गुजरना ही पड़ता है। आमिर खान ने बातचीत के दौरान ये भी कहा कि दर्शक अब पहले से कहीं ज़्यादा सतर्क हो चुके हैं, वो बेहतर चीज़ों की तारीफ करते हैं और ख़राब चीज़ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते। अगर कोई स्क्रिप्ट कमज़ोर है तो वो तुरंत दूसरे कंटेंट का रुख कर लेते हैं। और सबसे बड़ी बात, ओटीटी पर हर भाषा में अच्छा कंटेंट मौजूद है, तो मुझे लगता है कि इस मामले में दर्शकों में काफ़ी बेहतर बदलाव हुआ है। आजकल ओटीटी पर भी बहुत सारी फिल्में तेज़ी से आती हैं। मैंने अपनी फिल्मों के लिए हमेशा कम से कम छः महीने का अंतर रखने की कोशिश करी। वहीं इसके बाद बता दें कि भाई बॉक्स ऑफिस पर इस बार आमिर खान की भिड़ंत सीधे सीधे अक्षय कुमार की रक्षाबंधन से होने जा रही है। अक्षय कुमार की ये फिल्म ग्यारह अगस्त को रिलीज होगी। अक्षय कुमार के साथ इस फिल्म में भूमि पेडनेकर मुख्य किरदार में नजर आने वाली है। तो जाहिर सी बात है ये एक बहुत बड़ी, बहुत बड़ा चैलेंज है जो कि अक्षय कुमार और आमिर खान दोनों के ही आमने सामने है, क्योंकि दोनों को ही कहीं ना कहीं अपनी Movie चलाने का प्रेशर तो झेलना ही पड़ेगा। जहां पर एक तरफ आमिर खान कई सारे पुराने, जैसे कि चाहे इंटॉलरेंस वाली बात हो या फिर आ, तुर्की की फर्स्ट लेडी से मिलने वाली बात हो, इन सबको लेकर आलोचना झेल रहे हैं। वहीं करीना कपूर खान भी आलोचनाओं से इस बार बहुत दूर बैठी नहीं है और कई सारे मौक़ों पर उनको भी आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है। कई लोग हैं जो कि उनकी इन्हीं बातों को लेकर comment कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि भैया मैडम ने अगर इतने कॉन्फिडेंस से कहा है कि हमारी Movie मत देखो तो Movie नहीं देखनी चाहिए, सीधी सी बात है। अब इसको लेकर कई जगहों पर वो मतलब ट्रोल भी हो रही हैं और कई लोग इसको लेकर उंगलियां भी उठा रहे हैं। तो हम लोग चल के ऐसे ही कुछ ट्विटर रिएक्शन इस तरफ भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो नीरज करके एक यूजर हैं, ये लिखते हैं, crossed hands, mismatched expressions of eyes and cheek bones, eyes closed at a crucial point, forced pointless in pointlessness in smile and tone, overall a very defensive posture, must have been sent by the producers to clarify to save as much movie as she can.
much against her stand. ये उन्होंने इंटरव्यू के ऊपर पूरी जो बॉडी लैंग्वेज को हम लोग लेकर बात करते हैं कि जब इंसान का शरीर की जो लैंग्वेज होती है वो सब कुछ बता देती है, तो उसी को लेकर इन्होंने टिप्पणी करी है। अमित त्रिपाठी इसको लेकर लिखते हैं कि बस इनकी पिक्चर्स देखना बंद कर दो, अपने धार्मिक ग्रंथ पढ़ो, कसरत करो, बुक्स पढ़ो, स्पोर्ट्स खेलो, ये लोग भी इनकी असली जगह समझ जाएंगे। नितेश लिखते हैं अकड़ अभी तक गई नहीं। मतलब कई सारी तरह की बातें आ रही हैं, जैसे कि एक तस्वीर और पोस्ट की जा रही है जिसमें कि लिखा है every masterpiece had its cheap copy. मतलब फॉरेस्ट गंप जब मौजूद है तो आप खैर। पैट्रिक ने लिखा है कि Aamir Khan meets the Turkish first lady even when Turkey is busy radicalising Indian Muslim youth in convenience with Pakistan. Turkey is also openly backing Pakistan in Kashmir. Bollywood has infested our society like a weed which needs to be culled. Boycott Laal Singh Chaddha. ये एक बड़ा मस्त चुटकुला है जो पसंद आया भैया। इसके आगे बीइंग नाइजर ने लिखा है फट हेडशॉट। अक्षय कुमार कहते हैं भैया सुना है कि भक्त जो है तुम्हारी Movie को बॉयकॉट करने का प्लान कर रहे हैं, तुम्हारे सुलो इसके लिए मुझे बहुत बुरा लगा। तो आमिर खान कहते हैं सैड मत हो काके, भक्त सम्राट पृथ्वीराज को सपोर्ट कर रहे थे तो क्या फिल्म हिट हो गई? ये बात भी सही है। मतलब देखिए ऑल इन ऑल बात यही कि अगर Movie अच्छी है तो Movie हिट होगी, अगर Movie अच्छी नहीं है तो Movie हिट नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर आमिर खान की Movie को लेकर जो इस समय पूरा कैंपेन चल रहा है, जो लोग अपना गुस्सा अलग अलग तौर पर निकाल रहे हैं, मतलब पब्लिक रिएक्शन, जो पब्लिक कॉमन पब्लिक के रिएक्शंस तक सामने आ रहे हैं, वो भी Movie के लिए कुछ पॉजिटिविटी लेकर आ नहीं रहे हैं। तो ऐसे में आमिर खान की Movie के लिए होने वाली काफ़ी मुश्किल है। बस देखना ही होगा कि वो इन मुश्किलों से निजात कैसे पाते हैं। आपका इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।